हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं INOX WIND पे। फ्रेंड्स, स्टॉक ने काफ़ी अच्छे रिटर्न दिए हैं, बट अब कुछ टाइम से आपको इसमें गिरावट देखने को मिल रही है। ये गिरावट कहाँ पे जाके रुकने वाली है और इस स्टॉक की क्या इंपॉर्टेंट बातें हैं जो हमें जानना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर इसमें आपने पैसा लगा रखा है या फिर आप लगाना चाहते हो तो आपके लिए ये हेल्पफुल होने वाली है। तो वीडियो को पूरा जरूर देखना। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स आपसे एक ही रिक्वेस्ट, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो, ताकि जब मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ, इस कंपनी के फंडामेंटल भाई पहले वीक थे, धीरे धीरे ये अभी प्रॉफिट में आ रही है, क्योंकि पिछले क्वार्टर तक भी, मतलब क्वार्टर थ्री तक भी जो कंपनी का घाटा था वो कम होके आया था। क्वार्टर फोर में इसका मतलब घाटे से ये प्रॉफिट में आ गई है, तो रिजल्ट अच्छे आ रहे हैं। बट फिर भी कुछ चीज़ें ऐसी है जो मैं आपको बता दूं, इसकी पीई रेशो माइनस में है, कम होनी चाहिए पीई रेशो स्टॉक की इंडस्ट्री पीई से, बट माइनस में नहीं होनी चाहिए। माइनस में थर्टी नाइन की है, जो कि एक आप नेगेटिव पॉइंट कह सकते हो। और भी ऐसे पॉइंट है जैसे R O C E, R O E, return on capital employee, return on equity, दोनों ही माइनस में है। ठीक है, आप इसमें अगर इन्वेस्टमेंट करते हो तो इसके जो फंडामेंटल है उसे ध्यान में रख के ही आपको करना चाहिए। अब जिन्होंने यहाँ हाई प्राइस पे बाई किया है, क्या उन्होंने सही डिसीजन लिया है? मेरे अकॉर्डिंग तो देखो थोड़ा गलत हो सकता है, मैं ये नहीं कह रही हंड्रेड परसेंट गलती है, नहीं हो सकता है भाई, वैसे अच्छा मोमेंट आ जाए, क्योंकि जो ये कंपनी है सेकंड लार्जेस्ट जो रिन्यूएबल एनर्जी है वो कंपनी है। तो अब यहाँ पे बात करें, स्टॉक ने लगातार अच्छे रिटर्न यहाँ पे दिए हैं। ये मैंने जो ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रखी है, अगर मैं आपको दिखाऊं, एक मिनट, यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं तो मैंने इस कैंडल के बॉटम से, इस कैंडल के बॉटम से, इस कैंडल के बॉटम को मिला के मैंने ड्रॉ की थी। नेक्स्ट टाइम भी इसने यहीं पे सपोर्ट लिया है, इससे पहले ही सपोर्ट लिया है और यहाँ से रिकवरी दिखाई है। अगर आप देखोगे तो ये एक जोन टाइप में है, ठीक है। यहाँ पे अगर सिंपल आप देखोगे तो डबल टॉप यहाँ पे बना है, अगर दूसरे वे में कहो तो डब्लू पैटर्न टाइप में बन रहा है। अगर इसका ब्रेकआउट होता है तो ये जो डेप्थ बनी है इतना ही अपसाइड मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन चांस ज़्यादा रहते हैं कि डबल टॉप के बाद गिरावट आपको देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पे गिरावट हमें देखने को मिल रही है। आप जानते हैं कि क्या कुछ इसके सपोर्ट और टारगेट रह सकते हैं। यहाँ पे ये रहेगा फर्स्ट सपोर्ट जो कि 579 का रहने वाला, ये हमारी ट्रेंड लाइन पे भी लेगा और यहाँ पे टू टाइम इसने रेजिस्टेंस का काम किया है, तो अब ये सपोर्ट है हमारा ब्रेकआउट के बाद। तो थ्री टाइम यहाँ पे इसने रेजिस्टेंस का काम, सॉरी हाँ रेजिस्टेंस का काम किया है, तो अब ये सपोर्ट का काम करेगा, जो कि एक अच्छा सपोर्ट आप मान सकते हैं 579 का। अगर इसका ब्रेकडाउन कर देता है तो सेकंड जो ये मैंने ये ड्रॉ कर रखा ग्रीन कलर की, ये रहने वाला 528 का। अगर इसका ब्रेकडाउन कर देता है फिर नीचे के लेवल हमें देखने को मिल सकते हैं। ऊपर के लेवल में पहला जो रेजिस्टेंस रहने वाला है वो इसका जो हाई है बावन वीक का 663 का, वो हमें हिट होता हुआ नजर आया। मतलब इसके ब्रेकआउट के बाद ही अच्छा मूवमेंट हमें देखने को मिलेगा। ब्रेकआउट की कंफर्मेशन के बाद ही भाई इसमें पॉजिटिव होना आप, क्योंकि देखो ब्रेकआउट के बाद नेक्स्ट जो कैंडल बनी वो इसके ऊपर क्लोजिंग दे दी तो हम इसे ब्रेकआउट मान लेंगे। ब्रेकआउट के बाद भी एक बार मार्केट रिटेस्ट के लिए आता है भाई, वो भी आप ध्यान में रखना। वैसे स्टॉक ने इतने अच्छे रिटर्न दे दिए हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए तो मैं आपको सजेस्ट नहीं कर रही हूँ। अभी आप थोड़ा सा डीप का वेट कर सकते हो, अगर फ्रेश बाइंग करना चाहते हो तो हल्की सी डीप का वेट कीजिए, उसके बाद इसमें आप पोजीशन बनाइए ताकि आपको अच्छे रिटर्न मिले। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी एनालाइज। आपका क्या कहना है स्टॉक के बारे में comment करके ज़रूर बताना। और फ्रेंड्स इन्वेस्टमेंट से पहले अपने खुद के एनालाइज ज़रूर कर लेना और अपने सलाहकार से सलाह लेके ही इन्वेस्टमेंट करना।